लें CE नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम सीखेंगे गूलीय लेंसों द्वारा प्रकाश का अपवर्तन। आएए देखते हैं कि लेंस होता क्या है। लेंसों का उपयोग कैमरे में होता है। चश्मों में फी लेंसों का ही प्रयोग किया जाता है। यह गोलिये लंस हैं, चाहे तो अफ्तल या फिर उत्तल, सुख्षमिदर्सी भी एक लंस है, यहां तक कि अब चर्श्मों के विकल्प के रूप में contact lenses का भी उपयोग किया जाता है, और यह contact lenses, lenses अर्थात, यह गोलिये लंस भी उपयोग होते हैं, आधूनिक बंदूकों में भी दूर निशाना लगाने के लिए lenses का उपयोग किया जाता है, तो यह सारे उपयोग जो हमने lenses के देखें, यह बतलाते हैं कि lenses हमारी दिन चर्या का एक अभिन हिस्सा बन चुके हैं, आईए अब सीखते हैं कि lenses होते किते प्रकार के हैं, एक उत्तल लंस और दूसरा अवतल लंस, इसके अलावा भी lenses के प्रकार हैं, पर यह दो मुख्य lenses हैं दोस्तों, उत्तल लंस कुछ ऐसा दिखता है, और अवतल लंस ऐसा, इन दोनों lenses को एक अलग दृष्ट्रिकून से देखा जा सकता है, और वो दृष्ट्रिकून ये है कि अगर हम उत्तल लंस लें, तो उत्तल लंस को दो तो अलग-अलग लेंसों के योग के रूप में देखा जा सकता है। अगर मैं इसे बीच से बाटना चाहूं तो बीच से हम इसे तोड़ देते हैं। तो यह उत्तर लेंस दो अलग-अलग लेंसों का एक सन्योग होगा। जब इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो एक अवतल लेंज बनता है और उसी तरह अवतल लेंज को भी जब हम पीच से काट देंगे तो वो कुछ ऐसा भी छेड़ा जे तो हम समझ सकते हैं कि यह जो अवक्र भाग कि इस लेंज का इस या होगी और इस वक्र भाग की भी अपनी एक दो हम आगे विस्तार से इस पर चरचा करेंगे आईए अब उत्तालनज को समझने की कोशिश करते हैं इस लकीर पर बने दो बिन्दू C1 और C2 यह बतला रहे हैं कि ये C1 इस वकृता भाग का केंदर है वकृता केंदर जिसे हम कहते थे वकृता केंदर है और ये C2 इस भाग का वकृता केंदर है इन दोनों C1 और C2 को मिलाने वाली रेखा को हम मुख्य अक्ष कहते हैं यह जो बिंदू जो लंस के बीच में मैंने बनाया है जिसे उसे मैं यहां दिखा रहा हूं इसे परकाशिक पिंद्र कहते हैं यह जो दो बिंदू और जो ओ और C1 एवं ओ और C2 के बीच में बने यह F1 और F2 फोकस दूरी बतलाते हैं और यहां पर O F1 is equal to O C1 बटे 2 ऐसा ही हमने मेरर के केस में भी देखा था दोस्तों दरपनों के केस में भी हमने ऐसा ही देखा था कि आई यह देखना है कि यह लेंज करते क्या है एक प्रयोक के जड़िये हम इसे समझने की कुशेश करेंगे यह एक सूक्ष में दर्सी है दोस्तों यह जो यहां पर बना है और इस पर प्रकाश की करने सूर्य प्रकाश की करने आप्तित हो रही है इसलिए वो लगभग समनांतर दिखाई दे रही है क्योंकि वो बहुत ही दूर से आ रही है तो यह सूक्ष में दर्सी उस समनांतर प्रकाश की करनों को अपने फोकस पर फोकस की ओर मोर देता है और बहुत सारी करने जब एक ही बिंदू पर आएंगी तो उनमें बहुत ज्यादा उर्जा होगी रोज्तों और जिस उर्जा के कारण इस नीचे रखे कागज के टुगरे पर आग लग जाती है जैसा कि यहां भी दिखाया जा रहा है कि समानांतर आते हुई प्रकाश की करने पोकस पर केंद्रित हो गया अब सीखते हैं कि लेंसों द्वारा प्रत्यविंब का निर्मान कैसे होता है इस छित्र में एक उत्तल लेंस दिखाये गया है दोस्तों जिसकी वक्रता, केंद्र, पोकस दूरी एवं प्रकाशिक केंद्र ये सारी चीज़ें चिन्हित हैं आईए देखते हैं कि हम लेंसों में चिन्ह परिपाटी कैसे समझ सकते हैं तो जैसा कि मैंने आपको दर्पनों के संदर्व में भी बताया था कि पहले हम मानते हैं कि प्रकाश किस दिखा से आ रही है तो यहां मैंने माना है कि प्रकाश जो है वो इस दिखा से और जिस दिखा में मैंने इस तीर के निशान को बनाया है प्रकाश उस दिशा से इस लेंस के ऊपर आ रही है तब उसी तरीके से जैसे हमने दर्पनों में चिन्ह पर ही पाटी लगाई थी यहां लगाएंगे इस focus को इस focus दूरी को हम लोग f से दिखा रहे हैं एवं इस focus दूरी को हम लोग minus f से दिखाएंगे किउंगी इस focus दूरी को नापने के लिए हम जब उसे शुरू करेंगे हर दूरी केंद से नापी जाती है पूल से नापी जाती है हर दूरी दोस्तों तो ये सीक केंद्र है जिसे हम पूल कह रहे हैं है जब हम यहां से F1 पर आने ही खोईश करेंगे तो हमें प्रकाश के बीपरीद दिशा में चलना होगा तो जब भी कोई दूरी प्रकाश की चाल के बीपरीद दिशा में ना पी जाती है तो वोसे हम negative sign से दिखाते हैं जबकि अगर हमें इस focus दूरी को O F2 जो focus दूरी है इसको लिखना होगा तो जब हम O से चलना शुरू करेंगे F2 तक तब हम उसी दिशा में जा रहे हैं जिस दिशा में प्रकाश भी गमन कर रही है तो इस focus दूरी को capital F से माफ करिएगा capital F में धनात्मक F positive F से हम दिखा रहे हैं यहां पर दोस्तों मैंने दोनों focus दूरी को दोनों अर्थात इस focus दूरी को और इस focus दूरी का द्रब्यमान F ही लिया है अर्थात मैं यह मान रहा हूं कि जब मैं इस lens को बीच से काटूँगा जैसा कि हमने पहले भी देखा है तो इन दोनों की वक्रता त्रजयाएं समान ही हैं अर्थात यह दोनों lens एक दूसरे के समरूप हैं जिनको मिला करके हमने यह उत्तर lens बनाया है ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि जब दो अलग-अलग lensों को मिलाया गया तो उनकी वक्रता त्रजयाएं अलग-अलग होने से क्या होगा दोनों की focus दूरी भी अलग-अलग हो जाएगी जैसा कि इधर का अगर यह f2 है तो इधर का जो दूरी है इधर की जो दूरी मिलेगी हमें वो हमें मिलेगी अलग जिसको small f2 से में दिखा रहा हूँ और इस वाले भाग का जो focus दूरी है वो हमें मिलेगा f1 जो की f2 से अलग है तो f1 इस case में दोस्तों यहाँ पर f1 not equal to f2 पर ठाथ f1 f2 के बराबर नहीं है पर हमें इस तरह के case के बारे में भी नहीं पढ़ना है हम अभी चर्चा करेंगे वैसे ही लेंसों के बारे में जिसकी दोनों वक्रतात रिज्याएं बराबर हूँ आये अब एक वस्तु का प्रतेविंबु बनाने की कोशिश करते हैं उत्तर लंस के जरी तो हम ऐसा मान रहे हैं कि वस्तु इसके वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में है यहाँ पर जिसे मैं A, B से दिखा रहा हूँ जैसा कि हम जानते हैं कि इससे बहुत सारी प्रकाश की करने निकल रही होगी पर हमें बस दो प्रकाश की करन विजुरूरत है एक जो इसके समनांतर जाए मैं दूसरा रंग यूज कर लेता हूं एक जो इसके समनांतर जाए थी वो फोकस की ओर मुर गई और दूसरी किरन दूसरी किरन को मैं यहाँ लाल रंग से दिखाने को रिष्ट करता हूं दूसरी किरन हम दोस्तों इसके प्रकाशिक केंद्र से हुटी कुजा रहेंगे तो जो भी प्रकाश की किरन प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजरती है वो और कि सीधी सरर रेखा में गमन करती रहती है तो इस तरह से यह दोनो दोनो के नहीं यहाँ Egypt मिलेंगी जिससे हम प्रतिविम्ब के निर्मान की जगह के रूप में देख सकते हैं तो यह A- और यह B- तो जैसा कि हम देख रहे हैं दोस्तों कि प्रतिविम्ब उल्टा बना है पर वास्तविक बना है जब कब जब वस्तु को वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में रखा जाता है तो यह चीज़ें आप रखनी है कि हमें बस दो किरने लेनी हैं एक जो उसके फोल से होके जाए प्रकाशिक केंद्र से होके जाए जो सीधी निकल जाएगी और दूसरा समानांतर जाने वादी प् इस बार मैं वस्तू को focus और पोल के बीच में रखता हूं और फ़ात यहां इसका नाम हम A B देते हैं तो जैसा कि हमें पता है इन बहुत सारी प्रकाश की किरनों से हमें बस दो प्रकाश की किरने चाहिए अर वो एक प्रकाश की किरन जो समनांतर जाये शमनांतर जाती हुए प्रकाश की किरन हमेशा के focus våra गुजरेगी और दूट स्वेकराश की की कैणा मैं प्रकाश कजरेगी किरन ऩर्छी प्रतीत होता है दोस्तों कि ये दोनों रेखाएं ये दोनों किरने आपस में कभी नहीं मिलेगे तो दरपनों में भी हम ऐसा किया करते थे दोनों किरनों को विप्रीद दिसाने आगे की और बढ़ाएगे कि आगे की और बढ़ाने के बाद आपको पता सलेगा कि दोनों कट्ती हुई प्रतीत हो red और जहां दोनों का beverage है वहाँ पे आप जब मैरे शित्र नानी की कला मझने थोड़ी कम हैं तो जहां पे दोनों का कटान है वहाँ प्रतिविंब का निर्मान होगा A-B- यह प्रतिविंब कालपनिक है दोस्तों क्यों क्योंकि यह वास्तविक किर्णों के कटने से नहीं बना वास्तविक किर्णों के मिलने से नहीं बना है यह हम आभासी रूप से किर्णों को मिला रहे हैं पर यह प्रतिविंब सीधा है और और यहां से देखेंगे तो आपको प्रतीत होगा कि इस वस्तु का प्रतेव्यम्द बैежा दिखाई दे घरा तो सुखिन दर्श्यों में ऐसा ही किया जाता है वस्तु को छोटी वस्तुम होती है उन्हें पोल और फोकस के बीच में रखा जाता है ताकि उनका एक बहुत बड़ा प्रत्यविम्द दिखाई दे इसलिए तो हम उन्हें क्या कहते हैं magnifying glass अर्थात सुक्ष्मिदर्सी छोटी से छोटी वस्तों को देखने वाला यंद्र तो दूसरी तरफ से जब सुक्ष्मिदर्सी के दूसरी तरफ से हम देखते हैं अपने साइट से बहुत बड़ी दिखाई देती हैं आईए मैं आपको जल्दी से अवगत करा देता हूं बाकी के वस्तु और प्रत्यविम्द विस्थेतियों से यहां केस A में जब अनन्त से आदिवी समानांतर प्रकाश के किरने उत्तल लेंस पर पर रही हैं तो फोकस पे उसका प्रत्यविम्द बन रहा है जो की विंदू आकार का है दूसरे केस B में जब वस्तु को वक्रता केंदर से परे रखा जाता है तो उसका प्रत्यविम्द फोकस और उसके वक्रता केंदर के बीच में बनता है तीसरा केस है दोस्तो जब वस्तु को वक्रता केंदर पर ही रखते हैं C1 पर ही रखते हैं तो उसका प्रत्यविम्द भी वक्रता केंदर दूसरे वक्रता केंदर था C2 पर बनता है तीसरा केस जो है दोस्तों उसमें वस्तू को हमने वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में रखा है जिसका प्रत्यविंब दूसरे वक्रता केंद्र के परे बन रहा है पांचवा केस दोस्तों जिसमें फोकस पे रखते हैं जब हम वस्तू को तो उसका प्रत्यविंब अनंत पर बनेगा क्यों क्योंकि दोनों रेखाएं आपस में कभी नहीं कटेंगी आप उसको दोनों तरफ बढ़ा लें पर वो कभी करते ही प्रतीत नहीं है तो फोकस पे रखने पर उसका प्रत्यविंब अनंत पर बनता है और अनंत से आती हुई किर्णों का प्रत्यविंब फोकस पर बनता है और आखरी और छठा जो केस है दोस्तों जिसमें जब हम फोकस और पोल के बीच में वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रत्यविंब वस्तु की ओर ही आभासी बनता है जो कि सीधा और उससे बरा होता है अब देखते हैं कि उत्तल लंसों द्वारा प्रत्यविंब निर्मान सारणी तो यहां पर जैसे जब अनंत पर वस्तु होती है तो फोकस पर उसका प्रत्यविंब दिखाई देता है जो कि बहुत ही छोटा बिंदु आकार का होता है जैसा कि हमने सबसे पहले वाले अर्थात वग्रता केंद्र से परे रखते हैं तो 2-2-2-2 के बीच में बनता है प्रताश छोटा होता है वास्तेविक तथा उल्टा होता है इसी तरह आगे भी आप इससे समझ सकते हैं आप खुद से प्रत्रण करिए लंशो द्वारा प्रतिविंब का निर्मान एक ऐसी कला है जो आप जितना इसको प्रैक्टिस करेंगे जितना आप इसका विहास करेंगे उतना अच्छा आप बना सकते हैं आईए अब देखते हैं अब तल लंश द्वारा प्रतिविंब का निर्मान तो मैं यहाँ पर एक वस्तु लेता हूँ जो उसके वक्रता केंद्र से परे है अर्थाथ सीवन से परे है तो मैं बार-बार आपको यह बता रहा हूँ कि इसे बहुत सारी किर्णे निकल रही है पर हमें बस दो किर्णों की जुरुवत है एक किरन जो इसके समानांतर जाए और समानांतर जाने के बाद यह फोकस की और मुरना चाहेगी पर दोस्तों इसमें यह फोकस की और मुरना तो चाहेगी पर इस लेंस का आकार ऐसा है कि यह नीचे की और नहीं बल्कि यह उपर की और मुरेगी पर मैं वार-बार कहता हूं यह फोकस की और होना चाहती हे तो यह फोकस की और ही हैं पर देखना ऐसा पड़े आपको कि जब इस उल्टी दिशा में मोरी हुई किलन को जब आप पीछे की और ट्रेश करेंगे पीछे की और बढ़ाएंगे तो यह इस फोकस से तो चाहती है फोकस से होकी गुज़रना पर इस अवतर लेंस का आकार ऐसा है कि वो उल्टी दिसा में चली जाती है जिसे आप जब पीछे की और बढ़ाएंगे तो वो फोकस से होकी ही गुज़रेगी और दूसरी किरन जिसे मैं फिर से यहां लाल रंग से दिखाता हूं वो ह बनेगा तो यह जो कटान बिंदू है दोस्तों इस कटान बिंदू पर हमें क्या मिल रहा है हमें tra means अगर यह ए और बी है ए और भी है तो यह ए डश और बीडश जो की एक छोड़ की आक्रिति सेच्छोटा वस्टो क्याकार से छोड़ा कि वह सीधा है प्रतिविम और ये एक आभासी प्रतिविम है क्यों कि यंकि नहीं बना है बल्कि एक आभासी और ये और उदाहरन लेते हैं और इस बार मैं इन दोनों के बीच में रखता हूं इन दोनों के बीच में अर्थात वक्रता खेंद्र और फोकस दूरी के बीच में वस्तू करुपता हूं तो जब आप दो किर्णे लेंगे एक सामानांतर जो कि चाहेगी की फोकस हुए गुजरे पर इसके आकर इसके शेप के कारण इसके आकार की कारण को कि दिशा में जाएगी पर जवाब इसको बैक्टरिस करेंगे पीछे की और बढ़ाएंगे तो यह फोकस से रुके ही गुजरती है और दूसरी किरन हमेशा कहां से लेंगे दोस्तों पोल से लेंगे प्रकाशिक्षेंद्र से लेंगे ऐसा हम धर्पनों में भी करते हैं तो जो वस्तु है जब वस्तु का प्रतिविम्व बना है वह वस्तु के आकार से छोटा है सीधा है और आभासी प्रतिविम्व है क्यों क्योंकि इसमें भी दूसरी किरन जो है वो काल्पनिक किरन है पीछे की और हमने बढ़ा है उसको वहां किरन नहीं आ रहे है पास्तिवे किरन आ रही थी उनके द्वारा focus पर प्रतेविम्ब का निर्मान हुआ विंदु आकार का प्रतेविम्ब बना और दूसरा जो खीस बना दोस्तों जहां पर हम कहीं भी लेंस के सामने किसी भी जगह पर जब हम वस्तू को रखते हैं तो उसका प्रतेविम्ब उसी और बनता है पर वह आभासी होता है और छोटा होता है वस्तू से तो आप प्रतन कर ये अलग अलग जगहों पर रखने की आपको बार बार प्रतेविम्ब वस्तू से छोटा बा आर्मी कुछ ऐसी है दोस्तों जब आप अनंत पर रखते हैं तो फोकस पर ही बनता है पर अत्यधिक छोटा बिंदु आकार का छोटा और यह सब के लिए हैं दोस्तों देखिए अनंत तथा लेंस के प्रकासिक केंद्रों के बीच में रखने पर और यहां दो ही चीजे लिखा अब देखते हैं दूसरी किरन होती है वह हमेशा आभावासी किरन को काटती है ऐसा कि वह प्रतेविंद्र कोकस एप भण तथा प्रकासिक के लिए कि हमके बीच में ने ही तो यह खासियत अपतल लेंस की और हर केस में आप 80 तथा सीठा आपको मिलेगा अब खुट प्रैद्र करिए आप समझ जाएए अब देखते हैं लेंज सूत्र क्या है जैसे हमने दरपनों में दरपन सूत्र पढ़ा था उसी तरह लेंज सूत्र भी हमें पढ़ना है दोस्तों यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है यह बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है इस पूरे अभ्यास का जो हम यहां कर रहे हैं तो लेंज सूत्र कहता है बन बाई भी माइनस बन बाई यू इस एक्वल टू बाई एफ दरपन सूत्र में यह माइनस जो रिनात्मक चिन्ह जो है वो धनात्मक था यहां पर महत्त्र सूत्र में यह रिनात्मक है तो वन बाए भी माइनस बन बाई यू इस इक्वड़ो बन बाय एफ जहां वी प्रतेविंब की दूरी है यू वस्टू की दूरी है और F फोकस दूरी है यह दूरी जब भी मैं कहता हूं दोस्तों तो दूरी कहां से दूरी पोल से प्रकाशिक केंद्र से दूसरा महत्वपूर्ण सुत्र जो हम देखने वाले हैं वो है आवर्धन का आवर्धन से लिखते हैं हड़ेश ऑपॉन हट है देश को प्रतिविंब की हाइड है प्रतिविंब की उचाई है जबकि हच वस्तु की उचाई और आवर्धन भी वाई यूभी होता है दोस्तों जहां भी वस्तु की दूरी नहीं बलकि प्रतिविम्ब की दूरी है पोल से और U वस्तु की दूरी है पोल से। एक और सूत्र लेंस की छमता बताता है दोस्तों जिसे हम एक्टिर पी से दिखाते हैं और ये ब्रावर होता है वन बाई एफ के जहां एफ फोकस दूरी है उस लेंस की आईए अब एक प्रश्न हल करने की कोचच करते हैं प्रश्न कहता है किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटिमीटर है विम्ब को विमवर्थात वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा विम्ब का लेंस से 10 सेंटिमीटर दूरी पर प्रतिविम्ब बन लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी क्यात कीजिए तो देखते हैं हम कैसे इस प्रश्ण को बना सकते हैं प्रश्ण में दिये गए जानकारी के अनुस्तार दोस्तों प्रतिविंब दूरी 10 cm है इसे मैंने माइनस 10 cm लिखा है और फोकस दूरी माइनस 15 cm रिनात्मक चिन्ध मैं लगा रहा हूं क्यूं क्यूंकि यह एक अवतर लेंस है अगर आप भूल गए हों तो एक वार मैं आपको फिर से यहां पर पना कर दिखाने की कोशिश करता हूं कि यह अवतर लेंस था और अवतर लेंस में वस्तू अगर यहां है तो वस्तू का विंब भी इसी दिशा में यहां पर बनता था तो जो प्रतिविंब की दूरी होगी वो रिनात्मक होगी क्यूं क्यूंकि वो क्यूंकि वो किरन के चाल के विपरीत दिशा में नापी गई दूरी है पोल से तो प्रतिविंब की दूरी मैंने रिनात्मक ली है और फोकस दूरी और इस फोकस की हम लोग को भी बात कर रहे हैं तो यह फोकस दूरी भी रिनात्मक है जो कि 15 cm दी हुई है हमें बिम्ब दूरी निकालनी है यू हमें पता है कि लेंग ताफिर लेंग सूत्र 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F उता है इसे हम ऐसे परीके से भी लिख सकते हैं 1 by U equal to 1 by V minus 1 by F जब हम यह सारी जो जानकारी हमने निकाली है इस प्रश्ण से भी F इस सूत्र में डालेंगे तो हमें 1 by U is equal to 1 by minus 30 मिलेगा जोस्तों जिससे हमें पता चलता है U is equal to minus 30 cm यू भी एक minus 30 cm है दोस्तों यू रिनात्मक आने का मतलब है कि यू भी लेफ्ट साइड में लेफ्ट अर्थात बाई साइड में है जैसा कि मैंने यहां पर बनाया था एक अब तल लेंज वस्तों भी धर ही थी और उसका विम्ब भी इधर ही था तो दोनों जो दूरियां है दोनों जो दूरियां है वो नेगेक्टिव ही है जिनात्मक ही है इस प्रकार विम्ब की दूरी 30 cm है जो कि प्रश्ण ने पूछा ताम से यहां पर कि आप विम्ब दूरी गयाद करिए तो विम्ब की दूरी भी 30 cm है यह अब आवर्धन गयाद करने ही कोज़ेश करते हैं तो आवर्धन होता है m is equal to b by u जब हम भी और u की दनकारी और u का माम उसमें रखेंगे तो हमें मिलेगा m equal to 1 by 3 जो की धनात्मक है धनात्मक 0.33 यह एक बट्य तीन और धनात्मक चिंधिया बतला रहा है दोस्तों कि बन्ने वाला प्रत्यविम्ब काल्पनिक है और सीधा है और एक बट्य तीन का मतलब यह हुआ कि बन्ने वाले प्र साइज का एक तीहाई है तो इस तरह से हमने इस प्रश्ण को हल किया आईए अब मैं एक आपको ओवर्वीव देने के प्रश्ण करता हूँ इस प्रश्ण का कि इस प्रश्ण ने हम यह बोला था कि एक अवतल लेंस है जिसकी शलता है कि इसने दिया था कि प्रतिवैंब की दूरी प्रतिवैंब की दूरी माइनस टेंसेनिट्र तो माल लीजिये ये भी है तो इसका यहां यहां पर यहां पर प्रतिवैंब hyvin रही थी तो हमें मैं वकालाना वस्तु की दूरी निकालनी दूरी निकालनी थी इसी पौल से उसे तो वस्तु हमें हमेशा होना चाहिए कि इधर हीं होता वह क्यों कि हम कुई हुएलब के अव्य दूरी हो दूरी 30 cm हमने निकाल ली यह दूरी दि धी होई थी 10 cm और यह जो फोकसद दूरी है यह दूरी 15 cm तो इस तरह से हमने इस प्रश्न को हल किया दोस्तों तो इसके साथ ही यह पूरा अभ्यास हमारा खतम हुआ एक फिर नए अभ्यास के साथ हमें लेंगे